तो java लैंग्वेज सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं final keyword. Final keyword भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपके इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और दूसरा यदि आप डेवलपर हो तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो देखिए final keyword एक्चुअली हम लोग क्यों यूज करते हैं, तो इसको आप दो वे से समझ सकते हो। टू रेस्ट्रिक्ट डेटा, मतलब डेटा को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए, और एक है टू रेस्ट्रिक्ट यूजर, यूजर्स को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए। रेस्ट्रिक्ट करने का क्या मतलब है कि यूजर जो है वो डेटा को मॉडिफाई नहीं कर सकता है या फिर चेंज नहीं कर सकता है। वो कौन से डेटा है जो वो मॉडिफाई नहीं कर सकता है वो भी हम लोग देखेंगे एग्जाम्पल में, लेकिन फिलहाल आप समझिए कि फाइनल कीवर्ड का मतलब होता है टू रेस्ट्रिक्ट यूजर्स। कहीं कहीं पे आप ये भी देखोगे कि final keyword is use to restrict users to avoid any override in data या फिर to avoid any change in data. ठीक है, मतलब इन सिंपल वर्ड कि यूजर जो है वो डेटा पे चेंज नहीं कर सकता है। तो कुछ डेटा होते हैं जहां पे आप फाइनल कीवर्ड यूज कर सकते हो। तो वो कौन से डेटा हो सकते हैं, वो वेरिएबल्स हो सकता है, मेथड हो सकते हैं, क्लासेस हो सकते हैं। तो इसको एग्जांपल से समझते हैं कि हम लोग कैसे रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं डेटा पे। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक फाइल बनाते हैं। तो यहाँ पे एक क्लास बनाया, क्लास नेम होगा हमारा फाइनल कीवर्ड और पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन फिनिश। अब देखिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि वेरिएबल पे हम लोग डेटा कैसे रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक क्लास बनाते हैं। क्लास कुछ भी ले सकते हो, स्टूडेंट कर ब्रैकेट एंटर, यहाँ पे ले लेते हैं स्ट्रिंग नेम और नेम में कर लिया सपोज यहाँ पे संजीत। ऑल राइट, और हम लोग क्या करेंगे, एक मेथड बनाएंगे वॉइड डिस्प्ले, और डिस्प्ले में हम लोग क्या करेंगे, कर ब्रैकेट एंटर, जो नेम है ना इसको हम लोग यहाँ पे चेंज करेंगे, नेम इक्वल्स टू यहाँ पे कर लेते हैं हम लोग कोडर। ऑल राइट, लेकिन एक काम और करते हैं, स्ट्रिंग से पहले यहाँ पे ले लेते हैं फाइनल कीवर्ड। ऑल राइट, और यहाँ पे क्या करते हैं, इसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं। देखिए इक्लिप्स में फ़ायदा ये है कि यहाँ पे आपको एरर बता देता है। तो यहाँ पे मैं जो आपको बता रहा था कि फाइनल कीवर्ड जैसे आप देते हो वो डेटा को रेस्ट्रिक्ट कर देता है। तो रेस्ट्रिक्शंस की वजह से यहाँ पे देखिए डिस्प्ले में हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे नेम को चेंज करना चाह रहे हैं कि नेम जो संजीत है यहाँ पे कोडर हो जाए। यदि यहाँ पे फाइनल कीवर्ड हटाते हो, इसको हटाया तो देख सकते हो ये भी रिमूव हो गया।
लेकिन यदि यहाँ पे हम लोग देते हैं तो ये क्या बोलता है, remove final modifier of name, उसको रिमूव करने के लिए बोलता है, ठीक है। यहाँ बोल रहा है the final field student dot name can not be assign, उसको असाइन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये रेस्ट्रिक्ट कर दिया है ना, यूजर्स को चेंज नहीं कर सकता है। लेकिन फिर भी यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट बना सकते हो। तो यहाँ पे हमने क्या किया, student S one equals to, basically हम यहाँ पे एरर देखेंगे कि एरर क्या दे रहा है स्टूडेंट, और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं एस वन डॉट डिस्प्ले कर लेते हैं। ऑल राइट, और यहीं पे कर लेते हैं S Y S O control space, और यहाँ पे कर लिया नेम, दिस डॉट नेम भी ले सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले रन करते हैं, ठीक है, और देखते हैं क्या देता है ये। तो run as Java application, okay. तो देख सकते हो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है exception in thread main Java dot lang error unresolved compilation problem, the final field student name can not be assigned, assign हम लोग नहीं कर सकते। ऑल राइट, और ये एग्जैक्ट लाइन में दे दिया। लेकिन यदि यहाँ पे फाइनल कीवर्ड हटाते हो और इसको रन करते हो तो ये आपको प्रिंट करवा के दे देगा। क्या प्रिंट करवा के देगा, जो यहाँ पे हमने चेंज किया हुआ है, तो कोडर चेंज किया हुआ है तो ये आपको कोडर दे देगा। ऑल राइट, तो ये था आपका फाइनल कीवर्ड का यूज वेरिएबल के केस में। दूसरा क्या है, मेथड। मेथड में कैसे यहाँ पे यूज कर सकते हैं, देखिए मेथड में हमने क्या किया, इसको सिंपल रखते हैं, ये आप नोट कर लेना। मेथड में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सपोज हम लोग करते हैं ईट, और एस वाई एस ओ में हम लोग कर लेते हैं ईटिंग, यहाँ पे कर लिया ईटिंग, क्या राइस। ऑल राइट, और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक चाइल्ड क्लास बनाते हैं। अब यहाँ पे हम लोग समझेंगे कि इसका क्या मीनिंग है। क्लास स्टूडेंट वन एक्सटेंड्स, या यहाँ पे शॉर्ट में रखते हैं स्टूडेंट, ठीक है। और यहाँ पे एक्सटेंड के बाद हम लोग क्या करते हैं, इसी को कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे कर लिया कंट्रोल वी। ऑल राइट, और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं ईटिंग ब्रेड। ऑल राइट, और यहाँ पे क्या करते हैं, जो स्टूडेंट है चाइल्ड क्लास, इसका यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो स्टूडेंट एस यहाँ पे कैपिटल ले सकते हो और यहाँ पे भी एस कैपिटल ले सकते हो। स्टूडेंट न्यू यहाँ पे स्टूडेंट और एस वन डॉट ईट। तो क्या प्रिंट होना चाहिए आपको, मैंने इनहेरिटेंस बता रखा है। तो यहाँ पे क्या करेगा, जो चाइल्ड क्लास है वो ओवरराइड कर देगा इस ईट को, तो यहाँ पे ईटिंग ब्रेड आएगा। मैंने सुपर कीवर्ड भी बता रखा है कि यदि पेरेंट क्लास वाला रन करना हो तो वो भी आप कर सकते हो सुपर कीवर्ड के हेल्प से। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट होगा ईटिंग ब्रेड, क्योंकि चाइल्ड क्लास जो है वो ओवरराइड कर देता है पेरेंट क्लास के मेथड को या फिर डेटा को भी। लेकिन यदि यहाँ पे हम लोग फाइनल कीवर्ड लेते हैं मेथड में, यहाँ पे फाइनल कीवर्ड लिया तो ये क्या करेगा, एरर देगा। यहाँ पे देख सकते हो सेम वही वाला, remove final modifier of student dot eat. जब आप एक मेथड को फाइनल कीवर्ड के हेल्प से बनाते हो तो वो उसको रेस्ट्रिक्ट कर देता है। रेस्ट्रिक्ट की वजह से आप उसको ओवरराइड नहीं कर सकते हो, मतलब चाइल्ड क्लास जो है वो पेरेंट क्लास के मेथड को ओवरराइड नहीं कर सकता, ठीक है। इसमें मैं भी बोल सकते हो। तो इस केस में भी यदि आप रन करोगे तो आपको सेम वही एरर देगा कि आप उसको ओवरराइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका मेथड फॉर्मेट। अगला है क्लास मेथड। क्लास मेथड में आप क्या करते हो कि यदि आप किसी क्लास को फाइनल कीवर्ड के हेल्प से बनाते हो तो इस क्लास को आप एक्सटेंड नहीं कर सकते हो। यहाँ पे हमने किया हुआ है ना, क्लास स्टूडेंट एक्सटेंड स्टूडेंट, तो एक्सटेंड्स आप नहीं कर सकते। यहाँ पे देखिए यहीं पे एरर दे रहा है। तो जब भी आप फाइनल कीवर्ड के हेल्प से क्लास बनाते हो तो उसे आप एक्सटेंड नहीं कर सकते हो। तो ये तीन तरीके आप याद रखना फाइनल कीवर्ड के हेल्प से। इसमें भी यदि आप रन करोगे तो एरर देगा। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the type student can not sub class the final class student, वही है लेकिन यहाँ पे क्लास के टर्म पे बोल दिया है। ओके, तो बेसिकली हम लोग फाइनल कीवर्ड वहाँ पे यूज करते हैं जहाँ पे हमें डेटा को रेस्ट्रिक्ट करना होता है या फिर यूजर्स को रेस्ट्रिक्ट करना होता है, क्योंकि हो सकता है हमने बहुत सारे ऐसे मेथड बना दिए हैं अपने लाइब्रेरी में और हम नहीं चाह रहे हैं कि उसको यूजर इनहेरिटेंस के थ्रू एक्सटेंड करे, तो इसलिए हम लोग ट्राई करते हैं उसको रेस्ट्रिक्ट करने का। ऑल राइट, तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.